अंग्रेजों ने जानबूझकर हमारे देश के स्वत्व को नष्ट करने की कोशिश की। जिस समाज पर लंबा शासन करना होता है उसके स्वाभिमान को समाप्त कर दो, वो खड़ा ही ना हो सके हमारे विरोध में। अरे तुम कौन थे जंगली लोग, तुम कौन थे तुम निरक्षर लोग, तुम कौन थे जाहिल लोग, तुम न व्यवस्था जानते न शासन करना जानते, हम हट जाएंगे तुम लड़के मर जाओगे। ये अंग्रेज के बड़े बड़े जो सांसद थे पार्लियामेंट में वहां बैठते थे, वो कहते थे हम तो अभी आजादी दे दे भारत को, ये लड़के मर जाएगा, ये भूखों मर जाएगा, ये लोग प्रशासन नहीं संभाल सकते, ये मूर्ख लोग हैं, ये बर्बर लोग हैं, ये जंगली लोग हैं, ये जाहिल लोग हैं। हम कल्पना कर सकते हैं हमारे बारे में लिखा गया। और एक बड़ा भारी विद्वान हो गया, इसको विद्वान कहते हैं, इसको नोबेल पुरस्कार भी मिलेगा, मिला, उसका नाम है रुडयार्ड किपलिंग। बड़ा भारी कवि था, भारत में ही जन्मा था, अंग्रेज था, कविताएं कहानी लिखता था, उपन्यास भी लिखता था। वो लिखता है, उसने एक कविता लिखी है, सात आठ पैराग्राफ की कविता है, वो लिखता है व्हाइट मैन्स बर्डन। जो श्वेत लोग हैं यूरोप के, उनके कंधे पर एक बोझा है ये दुनिया के काले लोग। और फिर वहां के श्वेत लोग जो है उनको आह्वान करता है अपने बच्चों को भेजो इन बर्बर जंगली लोगों को सभ्य बनाने के लिए, इन जाहिल लोगों को कुछ साक्षरता का पाठ पढ़ाने के लिए। ये परमात्मा ने तुम्हारे कंधों पर बोझा रखा है, परमात्मा ने तुम्हारे कंधों पर दायित्व दिया है, व्हाइट मैन्स बर्डन। इतनी गंदी कविता उसने लिखी है, उसका उल्लेख मैं आपसे नहीं करूंगा। वो कहता है ये डेविल है, ये लोग हैं, ये राक्षस है, ये मूर्ख लोग हैं, ये जाहिल लोग हैं, इनको अपने को कैसे भी सभ्य बनाना है। आप लोग जाइए और भारत में जाइए, फिलीपाइंस में जाइए, जहां जहां हमारा साम्राज्य वहां जाइए और जीसस का संदेश सुना करके इनको कन्वर्ट करिए, जीसस के चरणों में ले आइए। और ये कविता वहां के स्कूलों में पढ़ाई जाती थी। वहां के मिशनरी तैयार होकर के यहां पर आवे, कैसे श्वेत बच्चों को, श्वेत बच्चों के माँ बाप को आह्वान करता है और हमारे इस दृश्य को बताता है। बंधुओं, लेकिन इंग्लैंड में या अमेरिका में ऐसे भी लोग खड़े हुए जिन्होंने इस रुडयार्ड किपलिंग की इस कविता का विरोध किया। तुम ये लिखते हो गलत लिखते हो, ये सही चित्र नहीं है भारत का। भारत के बारे में ऐसा लिखना ये अच्छा नहीं है। मार्क ट्विन ने इसके खिलाफ लिखा, बर्नार्ड शॉ ने भी इसके खिलाफ लिखा, बर्ट्रेंड रसेल ने इसके खिलाफ लिखा। ये देश ऐसा नहीं है जैसा तुम वर्णन कर रहे हो। लेकिन एक ऐसा वातावरण बनाया गया और ऐसा वातावरण बनाया गया जैसे इस देश में सब कुछ नरक ही नरक है। लेकिन ऐसे समय भी ऐसे लोग भी खड़े हुए जो लिखा ऐसा नहीं है, ये देश ऐसा नहीं है।